खुदा किया। किसी ने ना किया है जैसा इश्क तेरा मेरा।
हेलो दोस्तों, मैं हूं दीक्षांत कामड़े और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Devil Creation पर। आज भी हम Alight Motion का यूज़ करके जो वीडियो प्रीव्यू में दिखाया गया है सेम वैसा ही वीडियो कैसे बनाते हैं वो देखेंगे। तो वीडियो को पहले ध्यान से देखें। अगर आपको Alight Motion का यूज़ करना आता है तो कुछ पार्ट्स है आप स्किप कर सकते हो, ज़्यादा भी मत कर लेना क्योंकि आपको समझेगा नहीं। बाद में आप Alight Motion में जाके एडिट कर सकते हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि आपको Spotify और Alight Motion apps की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे रखी है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले Spotify ऐप्स को ओपन कर लेना है, सर्च बार पे जाना है और जिस सॉन्ग पे आप वीडियो बनाना चाहते हो उस सॉन्ग को सर्च कर लेना है, फिर टैप कर देना है। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। अब बैक चल जाना है, Alight Motion ऐप्स को ओपन कर लेना है। ये नीचे में प्लस वाला आइकॉन पे टैप कर देना है। यहाँ पे नाइन बाई सिक्सटीन का रेशो सिलेक्ट करके क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप कर देना है। अब टाइमलाइन में ऑडियो ऐड कर देना है, उसके लिए प्लस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है और यहाँ पे शेप है, मीडिया है, ऑडियो है, ऑब्जेक्ट एलिमेंट्स है और दो तीन टूल्स है। तो हमें ऑडियो पे आ जाना है। अब यहाँ से ऑडियो सिलेक्ट कर लेना है जिस पे आप बनाना चाहते हो वीडियो। अब जहाँ से आप सॉन्ग पे वीडियो या फ़ोटो ऐड करने वाले हो वहाँ पर आ जाना है। टाइम पे टैप करके यहाँ पे मार्क ऐड कर देना है। इससे होगा ये कि आपको याद रहेगा यहाँ से हमें वीडियो या फ़ोटो डालनी है करके। अब वापस स्टार्टिंग में आ जाना है। यहाँ पे हमें एक फ़ोटो ऐड करना है जो हमने स्क्रीनशॉट लिया था Spotify का। उसके लिए प्लस वाले को टैप कर देना है, मीडिया पे चल जाना है और यहाँ से फ़ोटो ले लेना है। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे हमें थ्री डॉट पे टैप कर देना है और यहाँ पे फिल कंपोजिशन एरिया पे टैप कर देना है। अब हमें इफ़ेक्ट ऐड करना है, उसके लिए इफ़ेक्ट पे आ जाना है, ऐड इफ़ेक्ट कर लेना है और यहाँ पे फ्लिप सर्च कर लेना है। अब यहाँ पे टैप कर देना है, स्टैंडर्ड सेटिंग कर लेनी है और एंगल इसका माइनस टेन रख लेना है। अब बैक चल जाना है। अब मूव एंड ट्रांसफ़र पे आ जाना है, इस थर्ड वाले ऑप्शन पे आ जाना है और इसे थोड़ा जूम कर लेना है। बैक चल जाना है पूरा। अब मार्क पे चल जाना है, फोटो पे टैप कर देना है, इस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है, इस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है, डुप्लीकेट लेयर कर देनी है।
अब वीडियो के स्टार्टिंग पे आ जाना है। अब हमें यहाँ पे शेप ऐड कर देना है। उसके लिए प्लस वाले आइकन पर टैप कर देना है। ये वाला शेप ले लेना है। अब एडिट शेप पे चल जाना है। अब यहाँ पर x की वैल्यू वन थाउजेंड सेवेंटी रख लेना है। अब y पे आ जाना है और इसकी वैल्यू एक सौ अस्सी रख लेनी है और रेडियस तीन सौ रख लेना है। अब बैक चल जाना है। अब मार्क पे आ जाना है। शेप पे टैप कर देना है और इस वाले आइकन पे टैप कर देना है। अब शेप को फ़ोटो के साथ मास्क कर देना है। उसके लिए शेप पे टैप होल्ड करके रखना है, फ़ोटो पे टैप कर देना है और इस सेकंड वाले आइकन पे टैप कर देना है। अब फ़ोटो पे चल जाना है, ब्लेंडिंग एंड ऑपोजिट पे आना है और इसे फिफ्टी परसेंट कर देना है। बैक चल जाना है। अब ग्रुप पे चल जाना है, एडिट ग्रुप पे चल जाना है, शेप पे टैप कर देना है, मूव एंड ट्रांसफर पे आना है। अब हमें यहाँ पे की फ्रेम ऐड कर देनी है। उसके लिए इस वाले आइकन पे टैप कर देना है और इसे नीचे स्लाइड कर देना है। सबसे लास्ट में आ जाना है, थोड़ा गैप छोड़ के यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे टैप कर देना है और हमें जिस सॉन्ग पे चाहिए वीडियो थी उस सॉन्ग पे आ जाना है। अब दोनों के बीच में आ जाना है। अब थ्री डॉट पे टैप कर देना है, एनेबल आउटशूट पे टैप कर देना है, इस वाले कर्व पे चल जाना है और इसमें से थर्ड वाला कर्व ले लेना है और यहाँ पे इसको पकड़ के कुछ इस तरह से कर देना है ऐसे, और वाइट को ऐसे कर देना है। अब बैक चल जाना है। अब ग्रुप पे टैप कर देना है, बॉर्डर एंड शैडो पे आ जाना है, ऐड बॉर्डर कर देना है, यहाँ पे ट्वेंटी कर देना है, बैक चल जाना है, फोटो पे टैप कर देना है, इफेक्ट पे ऐड टैप कर देना है, ऐड इफेक्ट कर लेना है और यहाँ पे लेंस ब्लर करके सर्च कर लेना है, स्टैंडर्ड सेटिंग। अब बैक चल जाना है। अब ग्रुप पे टैप कर देना है, इफेक्ट पे आना है, ऐड इफेक्ट कर लेना है, यहाँ पे fade in fade out search कर लेना है, स्टैंडर्ड सेटिंग, और इनको थोड़ा कम कर लेना है।
बैक चल जाना है। अब इस थ्री डॉट पे टैप कर देना है, कॉपी इफेक्ट कर लेना है, बैक चल जाना है, फोटो पे टैप कर देना है, इफेक्ट पे आना है, इस थ्री डॉट पे टैप कर देना है और यहाँ पे पेस्ट इफेक्ट कर लेना है और बैक चल जाना है। अब यहाँ पे आप वीडियो या फो, फोटो डाल सकते हो, तो मैं वीडियो डालूँगा। प्लस वाले आइकॉन पे आना है, मीडिया पे आना है और यहाँ से वीडियो ले लेना है। अब हमारा वीडियो पूरी तरह से बन के रेडी हो चुका है। अब इस वाले आइकॉन पे टैप करना है और एक्सपोर्ट पे टैप कर देना है। यहाँ से गैलरी में सेव हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।